हेलो लर्नर्स, विल्कम डू चैनल, तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे बिजनेस कम्मुनिकेशन का टॉपिक, मीनिंग, डिफिनेशन, नेचर करेक्ट्रिस्टिक्स और परपर्ज आफ बिजनेस कम्मुनिकेशन, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, तो सबसे पहले वर्ड ह में कम्मुनिकेशन, तो कम्मंुनिकेशन क्या होता है, biz नामनी कहोता है ठीजिए, जब हम लोग अपस बात करते आएक सब्सक्राइब करें, तो आप क्या करते हैं, अपनी बात, अपनी इनफॉर्मेशन, अपनी नौलेज़ को उनको बताते हैं, और सादीज जगा हर समय हर वक्त जो है आप कही ना कहीं किसी ना किसी से communication कर रहे होते हैं तो communication का मतलब क्या हो गए communication is the exchange of information by speaking writing और using some other medium तो communication क्या हो गया exchange का ना किस चीज़ का information का ideas का thoughts का opinions का चाहे वो आप बोल के कर रहे हो एक दूसरे से लेकिन आप क्या करते हो एक्सचेंज करते हो information, thoughts, opinions तो communication का हिंदी मतलब क्या होता है संचार तो communication को दूसरे तरी के सकरम बात करें तो क्या कहेंगे act of transferring information from one place person or group to another तो यह क्या हो गया कि information को एक जगा से एक person से या फिर एक group से किसी दूसरे person place और group में transfer करना ही क्या कहलाता है communication कहलाता है तो अब बात कर लें कि communication word कहां से आया है तो communication word जो ही derive हुआ है Latin word से कहां से Latin word से तो normally MCQs में आते हैं equations की communication word is derived from तो पहला तो एक question होगा है कि Latin word से derive हुआ है यह पूचा जा सकता है कि कौन से Latin word से derive हुआ है तो देखिए दो options आते हैं कहीं कहीं पर communist होता है कहीं कहीं पर communicaire होता है तो communist और communicaire एक ही चीज है बस एक noun है और एक verb है तो Latin word communist हम पहले बात करेंगे इसका मतलब होता है common यानि कि common communication हम क्या करते है जो चीज हमें पता है वो हम share करते हैं दूसरे से और उसको common कर देते हैं common means जो सबको पता है अगर सिर्फ आपको पता है या सिर्फ सामने वाले को पता है तो वो होता है sharing informing spreading या फिर making common तो communication क्या हो गया वर्व हो गया वर्व मतलब की क्रिया अब यहां पर करते हैं common बनाने की क्रिया तो कम्पनिकेर मिन्स क्या हो गया कैसे चीजों को common मनाया जाएगा communication करके भाई आप चीजों को share करोगे चीजों को transfer करोगे एक जगह से दूजरे का information को share कर रहे हो पहुचा रहे हो तो अब वो चीज क्या हो जाएगी वो common हो जाएगी तो communicate भी आप से पूछा जा सकता है कि Latin word communicate से communication डिवाइड हुआ है या फिर Latin word communist से भी communication word derive हुआ है तो ये दोनों ही आप जो है बता सकते हैं तो communication मतलब क्या होगे exchange of information by speaking, writing और using some other medium तो अब बात करने कुछ formal definition की तो कुछ author से जिन्हों ने communication को define किया हुआ है तो new man and summer ने जो है communication को define किया है उन्होंने कहा कि communication is an exchange of facts, ideas, opinion और emotions by two or more person तो communication क्या होगे है new man and summer के according कि communication एक process है जहां पर हम facts, ideas, opinion और emotions को exchange करते हैं दो या दो से अधिक लोगों के बीच में तो that is communication इसी तरीके से according to Peter Little Peter Little ने क्या define किया है communication को कि communication is the process by which information is transmitted between individual and or organization so that understanding response results जाने कि जो भी information होती है वो transmit की जाती है चाहे अलग-अलग individuals के बीच में या फिर organization के बीच में जिससे की एक response जो है वो निकल के आता है तो communication क्या होगे है एक process होगे है according to Peter Little यह होगे communication अब बात कर लें business communication तो देखिए business communication normal सी बात है कि जब आप communicate करते हो चीजों को information को facts को share करते हो business purpose related है फिर किसी organization के अंदर communication हो रहा है तो चीज क्या कहलाएगी business communication कहलाएगी तो simply आप क्या कह सकते है business communication process of sharing information between people within and outside a company यानि कि यह क्या होगे एक तरिके का information sharing हो गया जहाँ पर आप within the company और outside the company की company से related जो बाहर के लोगे है जैसे supplier हो गया transportation हो गया फिर government हो गया जो भी आप documentation related या फिर license related काम करते है तो बाहर के लोगों से मिलना पड़ता है तो उसे जो communication करते हो भी क्या हो गया business communication हो गया तो process of sharing information between people within and outside a company तो वो चीज क्या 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 लाएगी business communication क्या लाएगी दूसरे टम में बात करें तो employees and management interaction to reach organization goal तो business communication का main motive क्या होता है और पर पर विसे बाता है कि हम business में जो communication करते हैं वो इसलिए करते हैं ताकि हम organization के गोल को achieve कर सके और बिजने से बीच में किसके बीच में हो रहा है? Employer Management के बीच में लोटा है वही चीज क्या क्या क्यांता है? communication कहलाता है business communication तो high level, top level, lower level इन सब के बीच में क्या होता है information, share होते है, rule regulation, communicate होता है orders pass होते है, instructions pass होते है employee जो अपने gravians है वो high level को बताता है, तो यह सब क्या है कैसे बताया जा रहा है, communication के तुरू अगर communication ही नहीं होगा employee और organization के बीच में, managers और employee के बीच में तो क्या कोई काम हो सकता है, नहीं हो सकता है इसी तरह के से employee को यह नहीं पता होगा कि उसको क्या करना है, जब तक कि उसको rule और instructions को guidance उसको पता नीचे लेगा communicate नहीं किया जाएगा, तो हर चीजे क्या है, communication पर depend करती है, आप घर पे बैठे हैं, आपको प्यास लगी है, तो आप जब तक यहाँ, तो खुद ले लिजे, या फिर आप क्या करेंगे, जब तक आप सामने वाले को बताएंगे निचाब क़ाण और आपको प्यास लगी है, तब तक क्या पाने आगए, SUV को मिल जाएगा नहीं मिलेगा इसी तरह के से business में भी आब बात करें तो जब तक आप employee को उसकी role को उसकी responsibilities को उसके doubts को clear नहीं करेंगे communicate नहीं करेंगे तब तक क्या वो अपनी चीज़ों को अच्छे से perform कर पाएगा तो नहीं कर पाएगा तो communication एक important part है चाहे वो personal life की बात कर ऊचेशन है तो business communication communication relating to business एक्ट इटीविटी तो जो भी business एक्टीविटी perform करते वक्त हम communication करते हैं एक दूसरे से बारचित करते इनफोर्मे शेर करते हैं तो वही चीज क्या कहलाती है बिज्ने क्मुनिकेशन कहलाती है अब बात करने कि nature and characteristics business communication का nature क्या है या characteristics क्या है तो सबसे पहली चीज आपने अभी देखा ही होगा बहुत सारे पेछे भी आपने difference में देखा क्या है यह continuous process है यान कि one time नहीं है कि एक बार आपने communicate कर दिया चीजे बता दिया उसके बाद खतम नहीं आपको day to day यहाँ पर communication होता रहता है एक दिन में आप कई बार communicate करेंगे बार-बार communicate करेंगे और यह continuous process है एक बार बार चीजे इनफार्मेशन को शेर करना होता है facts ideas opinions को शेर करना होता है तो continuous process हो गया dyadic process dyadic means होता है two-way process क्या ही यह two-way है यानि कि communication सिर्फ एक साइट से नहीं होती है, सामने वाले साइट से भी होती है, आगे चलके हम topics पढ़ेंगे, process of communication, तो हाप आप देखेंगे कि sender तो message भेजता है, साथ इसाथ, receiver feedback भी देता थी, dyadic है, two-way है, यानि कि सिर्फ आप बोलना है, सामने से कोई response नहीं आरा, तो वो जो है रिगी, और ये नेटर हो गया, characteristics हो गया, इसी तरगे से pervasive, pervasive means कि हर लेबल पे, चाहिए वो तॉप लेबल हो, चाहिए मिडल लेबल हो, चाहिए वो लोगर लेबल हो, हर लेबल पे, जो है communication की requirement होती है, communication हर जगां चाहिए होता है, हर जगा required होती है, यह pervasive function है, यानि कि हर जगां जो communication होता है हर लेबल पर होता है facilitate change तो business communication यानि communicate करके ही आप कोई भी change ला सकते हैं अगर आपको सबोस करें कि working pattern को employee के working pattern को change करना है तो आप कैसे change करेंगी communicate करके कि आप ऐसा नहीं आप ऐसा करिए आपको time table में, schedule में या फिर working hours में या फिर कोई भी changes लाने है working pattern में machine कुछ भी change लाना है तो आपको communicate करना जरूरी होगा कोई machine खराब हो गए तो employee को communicate करना होगा managers को, managers को कोई rule या regulation में चेंज करना है तो वो communicate करना होगा इसको employee को, यह change को facilitate करता है, इसी तरीके से remove misunderstanding and conflicts, यानि कि जो misunderstandings होती है किसी भी organization में या किसी employee के अंदर, या किसी individual के अंदर या फिर जो भी conflicts होती है, उसको reduce करता है, उसको remove करने में help करता है business communication, अगर communication नहीं होगा तो conflicts आपके अंदर रहेंगी, misunderstanding रहेंगी और आप उसको remove नहीं कर पाएंगे और अगर किसी employee के अंदर conflicts है misunderstanding है, तो यह कहीं न कहीं उसकी productivity पे effect डालता है, वो अच्छे से perform नहीं करेगा, तो इसको remove करता है तो ultimately क्या होता है कि organization के goal को achieve करने में help करता है तो purpose, यानि कि business communication के क्या main motive है, कि बट आप जाते यहाँ पे जो हम business में communication कर रहे हैं, हम अपने organization goal को achieve करने कर रहे हैं, तो अगर misunderstanding है, conflicts है employee के अंदर तो क्या वो achieve हो पाएगा नहीं हो पाएगा तो इसलिए जो communication है business communication अगर effective है तो वो misunderstanding को, conflicts को remove करता है और worker के performance को employee के performance को improve करता है तो यह बात होगी nature characteristics की अब next topic देख लें, purpose of business communication कि business communication का purpose क्या है क्यों जरूरी है business communication अच्छा से हो effective हो, क्यों जरूरी है तो, but always जबात है to issue, order and instructions सबसे पहली चीज़, कि business में जब हम communication करते हैं, तो orders को, instructions को, issue करने के लिए हमें communicate करना जरूरी होगा चाहे वो written form में हो, चाहे oral form में हो आपको वहाँ पे, जो order से instruction से, उसको issue करेंगे, और issue करेंगे that is communication, next है to communicate with superior subordinate peers तो, यहाँ पर बट बात है कि business communication की requirement पढ़ेगी, ताकि हम अपने peers से अपने साथ जो coveraker है, subordinates आपके नीचे काम करने वाले हो, superior जो आपके उपर, आपके boss होते हैं, उनसे communicate कर सके हैं, तो business communication इसका भी main motive है, to convey the right information right information, correct person को superior को, चाहे subordinate को, चाहे peers को पहुंचाना हो, उसको convey करने के लिए business communication की requirement होती है, to receive suggestions, suggestions, managers को कुछ decision लेना है, या फिर suppose करें कि नया plant open करना, नया branch open करना है, तो उसके लिए suggestions ले सकते हैं, employee से, subordinate से, superior से, किसी से भी ले सकते हैं, तो suggestion कैसे हैगा, communication अगर नहीं करोगे, तो कहीं से suggestion आएगा, नहीं आ सकता, तो communication ज़रूरी हो जाता है, to persuade people, किसी person को, किसी employee को समझाना है, तो कैसे समझाएंगे, communicate करके ही समझाएंगे, तो किसी भी employee को misunderstanding हो गया है, तो उसको कैसे persuade करेंगे, communication करके, to provide counseling, किसी भी employee को demotivate हो गया है, फिर छोड़ के जाना चाहरा है, exit कर रहा है आपके organization को, तो उसको समझाने के लिए, जो है, आपका उसको counsel करने के लिए, उसको motivate करने के लिए भी क्या करना पड़ता है, business communication का use करना पड़ता है, to learn, कोई भी चीज़ सीखनी है, चाहिए, वो training के थो चाहिए, development के थो, वहाँ पे communication की requirement पड़ती ही पड़ती है, यह कुछ purpose है कि क्यों business communication जरूरी है, किसी भी organization में, to achieve organizational goal और ultimate goal होता है, किसी भी organization का, that is to achieve the organization goal, organization के goal को achieve करने के लिए, business communication जरूरी है, अगर communicate नहीं करेंगे, तो आपके employee perform नहीं कर पाएंगे, सही से नहीं perform कर पाएंगे, और सही से perform नहीं करेंगे, तो आपका organization goal achieve नहीं हो सकता है, तो communication के थूरू आप orders and instructions को issue करते हैं, communication के थूरू आप एक दूसरे से बातचीत करते हैं, right information को convey करते हैं, suggestions देते हैं, people को समझते हैं, counselling करते हैं, training और development करते हैं, और finally, ultimately goal, organization का जो goal होता है, उसको achieve कने में help होती है, तो इस वीडियो में इतना ही next topic जल्द लेंगे, wish you all the best, keep watching, subscribe to the channel for more videos, thank you